अपराधियों का अड़्डा मन चुका है और आए दिन यहाँ पर कम अमर के युवा बदमाशी करते हुए सोशल मेडिया पर हत्यारों के साथ कभी फोटो पोस्ट करते हैं तो कभी अपने जन्मदिन पर तलवारों से केक करते हुए दिखाई देते हैं इसके शुरुवात कुख्यात कयंक्टर सलमान लाला ने अपने जन्मदिन के मौके पर के थी हला कि सलमान लाला तो गिरस्तार होकर जेल जा चुका है लेकिन सल्मान लाला के नकष्य कदम पर इंदौर में एक नया सल्मान लाला अप चल पड़ा है दरसल इन दौर में एक युवक के जनमधिन मनानी का वीडियो सोशल मेडिया पर अभ वाइरल हो रहा है युवक ने तलवार से केक काट कर अपने अलग-अलग वीडियो सोशल मेडिया के इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म पर शेयर किया है जानकारी के बाद पोली सधिकारी मामली की जांच में जोटे होए है केक काटने वाला युवक राजनेतिक पार्टी से जोड़ा हुआ भी बताया जा रहा है यह मामला है गली नंबर 6 पवन पुरी पालता का यहाँ पर शनी मंदिर वाली गली में गौतम जोशी नाम का एक युवक अपना जन्म दिन मना रहा था उसके साथ के लोगों ने इसके लिए गली में आकर केक कटवाया जिसमें उसने तलवार से केक कटा और फिर उसका वीडियो बना कर सोशल मेडिया पर शेयर भी किया गया गौतम के साथ इलाके के युवक भी जुलोस निकालते हुए दिखाई दे रहे है गौतम ने अपने वीडियो में खुद को शेहर का भाई बताया ठीक वैसे ही जैसे सलमान लाला बताया करता था इसमें उसने अलग-अलग जगों पर तलवार का इस्तेमाल किया पुलीस को जानकारी लगने के बाद वो मामले की जांच में जुटी हुई है आजात अगर टियाई इंद्रेश्ट रिपाठी के मताबिक उन्हें वीडियो मिल जुका है जिसकी वो जांच करवा रहे हैं इस मामले में गौतम पर आम सेक के तहत कारिवाई की जाएगी वैसे आपको बता दे कि इन बाद शेहर में पिछले कुछ समय से हथियारों के साथ युवाओं का फोटो डालने का क्रेज बहुत जादा बढ़ चुका है लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन का बटन दबाईए वीडियो नियूज की खबरे सबसे पहले देखने के लिए